हिंद। आज हम लोग एक बेहतरीन चैप्टर की ओर बढ़ रहे हैं, Growth and Development, और जिसके तहत आज हम लोग फिजिकल डेवलपमेंट को देखेंगे। तो आइए शुरुआत करते हैं फिजिकल डेवलपमेंट। उससे पहले थोड़ा सा जानकारी हम लोग लेते हैं ग्रोथ के बारे में। ओके, तो आते हैं, सबसे पहले समझते हैं वृद्धि होती है तो क्या होती है। देखिए, जब हमारे शरीर की संरचना, ठीक, जैसे इस बच्चे को देखिए, हमारे जब हमारे शरीर की संरचना या आकार नहीं, जैसे इसके देख सकते हैं आकार बढ़ना शुरू होता है, बढ़ रहा है ना, देखिए इस तरीके से, तो उसे वृद्धि कहते हैं। वृद्धि जो होती है वह बाह्य रूप से होती है, जिसे हम देख सकते हैं, और इसमें आ सकते हैं आपका लंबाई, जैसे अभी इतना बड़ा थे, फिर इतना बड़ा हुआ, फिर इतना बड़ा, फिर इतना बड़ा, फिर इतना बड़ा, लंबाई का बढ़ना। मान लीजिए कि पहले ये था छः के जी का, बारह का हुआ, पंद्रह का हुआ, बीस का हुआ, चालीस का हुआ, तो ये उसके लंबाई में बढ़ना, उसके वजन में बढ़ना, इसके शेप, शेप समझ रहे हैं ना, इसके आकार का बढ़ना, जो इस बच्चे का आकार बढ़ रहा है, देखिए इस तरीके से जो आकार बढ़ रहे हैं, आकार बढ़ते हैं, और बॉडी स्ट्रक्चर, उसके शरीर की जो बनावट बदलती है, ये सारा जो बदलाव होती है उसको हम लोग कहते हैं, क्या कहते हैं, वृद्धि कहते हैं। यानी शारीरिक जो बदलाव होते हैं उसी का नाम है शारीरिक विकास। करेक्ट। अब थोड़ा सा हम लोग बात करते हैं विकास के बारे में। आखिर विकास क्या है? विकास जो होती है वह न केवल शारीरिक बल्कि मानसिक, सामाजिक, संवेगात्मक और बौद्धिक पक्षों में परिपक्वता आती है। यानी जब बच्चे के न केवल शारीरिक रूप से वृद्धि बल्कि इसके सामाजिक, एक सोशल में कई लोगों के बीच उसके संवेगात्मक जो भय, क्रोध, प्रेम ये सब है, बौद्धिक सोचने, समझने, तर्क करने में जो परिपक्वता आती है उसे विकास कहते हैं। और देखिए, वृद्धि जहाँ एक समय के बाद रुक जाती है, विकास जीवन भर चलती रहती है। परंतु विकास की गति, गति जो होती है कभी तेज होती है तो कभी धीमा होती है। तो आइए आज हम लोग शुरुआत करते हैं फिजिकल डेवलपमेंट, शारीरिक विकास। शारीरिक विकास क्या होता है? शारीरिक विकास से तात्पर्य होता है बच्चों के उम्र के अनुसार शारीरिक आकार, शारीरिक अनुपात, तंत्रिका तंत्र, दांत, मांसपेशियों के समुचित विकास से। यानी सिंपल सी बात कहें तो आपके शरीर में जिस प्रकार के बदलाव आते हैं, आकार हो, या उसके शारीरिक परिवर्तन हो, तो ये सारे जो होते हैं शारीरिक विकास के अंतर्गत आते हैं। अब शारीरिक विकास, फिजिकल Development, अब फिजिकल Development को जनरली दो पार्ट्स में हम लोग बातें करेंगे, यानी शरीर का जो विकास होता है, एक होता है ग्रॉस मोटर स्किल्स, दूसरा फाइन मोटर स्किल्स। ग्रॉस में हम देख सकते हैं शारीरिक विकास में पहला, जिसको हिंदी में देखिए स्थूल गतिक कौशल, और दूसरा होता है सूक्ष्म गतिक कौशल। अब जो हमारा शारीरिक विकास है, जिसे हम दो तरीके से जानेंगे, ग्रॉस मोटर स्किल्स और फाइन मोटर स्किल्स। तो आइए हम लोग एक एक करके जानने का प्रयास करते हैं। सबसे पहले शारीरिक विकास क्या आपको पता चल गया कि आपके आकार, शारीरिक अनुपात, तंत्रिका तंत्र, दांत, मांसपेशियों के समुचित विकास जो होता है उसको हम लोग शारीरिक विकास कहते हैं। देखो आया अंदर चलाया, अरे बैठ जाओ ना जहाँ जगह मिलता है, एकदम से चला आता है सूत उठ के, जैसे लगता है कि ये एकदम से ये बथान है। अरे समय से आया करो, कितना कष्ट होता है सबको। अब देखो ये पूरा क्लास भरा है, उसमें ये आएगा, अब कितने को कष्ट होता है देखो, तो ये सब उठेगा बैठेगा बेचारा, ऐसे ही ये तो ठुसम ठास में पड़ता है और ऊपर से तुम परेशान करते रहते हो। थोड़ा सा समझो। तो आगे देखिए, सूक्ष्म पेशीय। अब दो प्रकार से शारीरिक विकास को पढ़ेंगे। सूक्ष्म पेशीय, फाइन मोटर जिसको कहते हैं। देखिए फाइन मोटर का अर्थ होता है जब आपकी छोटी छोटी मांसपेशियां यानी छोटी छोटी गतियों के साथ काम करते हैं तो सूक्ष्म पेशीय, सूक्ष्म पेशीय अवस्था कराती है। जैसे आप बहुत सारा चीज़ है, तो आइए इसको हम लोग देखते हैं। तो शारीरिक विकास के बारे में आपने देखा कि जब बच्चों की उम्र के अनुसार शारीरिक आकार, शारीरिक अनुपात, तंत्रिका तंत्र, दांत, मांसपेशी समुचित विकास होता है, शारीरिक विकास कहते हैं। अब शारीरिक विकास जो होता है जनरली इसको हम दो भागों में पढ़ते हैं, एक ग्रॉस मोटर स्किल्स और दूसरा होता है फाइन मोटर स्किल्स। ग्रुप देखिएगा, सूक्ष्म पेशी यानी फाइन मोटर स्किल्स, जब बच्चे छोटी छोटी गतियों के साथ काम करते हैं तो यह सूक्ष्म पेशी अवस्था कहलाती है। जैसे ब्लॉक बनाना, तर्जनी एवं अंगूठों की सहायता से वस्तुओं को उठाना। अब आइए इस पर एग्जाम्पल देखें। जैसे ये बच्चे को देखिए, ये अपनी छोटी मसल्स का प्रयोग कर रहा है, नहीं एक अपने उंगली का प्रयोग कर रहा है, छोटी मसल्स का प्रयोग कर रहा है, तो यह क्या कहलाता है आपकी फाइन मोटर स्किल्स, सूक्ष्म गतिक कौशल। इस सब में देख सकते हैं पिक में ये बच्चा किस चीज़ को उठा रहा है, उंगली से, उंगली से बना रहा है, उंगली से उठा रहा है, ये पूरे उंगली का उपयोग कर रहा है। तो जब छोटी जो मसल्स होती है, छोटी जो मांसपेशियां होती है, उसमें गति आ जाती है, तो उसी को हम लोग कहते हैं, क्या कहते हैं, सूक्ष्म गतिक कौशल के नाम से जानते हैं। तो ये सारा जो पीक आपको दिख रहा है, ये सारा पीक जो है आपका सूक्ष्म गतिक कौशल का ही है। सूक्ष्म गतिक कौशल का अर्थ ही होता है छोटी छोटी मांसपेशियों यानी जो होती है उसमें गति आ जाना। तो अब हम लोग बात करेंगे सूक्ष्म के बाद स्थूल पेशी।
ग्रॉस मोटर स्किल्स। ग्रॉस क्या होता है? अब देखो उसको हंस रहा है, अरे समझ लो ज़िंदगी बन जाएगी। एक तो लेट आता है, इतने लोग बैठे हुए हैं और उसमें तुम आ गए, कितना परेशानी होता है। बेचारा सब बैठा है, क्या रे बुआ बैठल है, अरे बबनू बैठल है, आ एकरा तू परेशान करेगा। पहले से आओ, सोच समझ के आओ, टाइम आपको पता है कि क्लास लग जाते इतने, तो इतने समय पर आया करो, जब मन किया तब चले आते, लगता है कि बता, अरे तपना पड़ेगा, तपोगे तब ना जाके बनोगे। और तुम लोग समझते हो कि जाएंगे वहाँ क्लास करेंगे अब बस हम बन जाएंगे सर, ऐसा इतना आसान नहीं होता है बाबू। अब रोड पे जाएगा तो वही चाल रहता है, इधर उधर मटका मारेगा, समझ ही नहीं आता। और वो सब भी कम नहीं होती है, वो भी अपना फैशने में चूर रहती है। अरे कम से कम अपना तो रखो हया। तो ये सारे चीज़ें अब कैसे भटक जाता है बच्चा, ये सब तो होता है बिना लगाम का घोड़ा। और लड़कियों का काम ही होता है मुस्कुराना, आप मुस-, मुस्कुराएंगे तो मर जाओगे। तुमको क्या लगता है तुम्हारे लिए मुस्कुरा, तो सबके लिए मुस्कुराती है, और तुमको लगता है कि हम सब उसी है। और एक तो मेरा दोस्त था, वो तो गजब किया, एक तो भाग के शादी किया, ऊपर से उसका गुलामी खटा, मार वो करता है उसको, डेली झगड़ा लड़ाई, खाना बना के देता, तो यही करोगे। अरे ज़िंदगी सवारो, सवर जाएगी, बहुत चीज़ है। स्थूल पेशी में थोड़ा सा देख लो, पढ़ लो पढ़ लो। स्थूल पेशी, जब बच्चे थोड़ी बड़ी गतिविधियों के साथ काम करते हैं, और जब आप बड़ी मांसपेशियों का उपयोग करते हैं तो वह कहलाता है आपका स्थूल पेशी। अब स्थूल पेशी देखिए, ये बबनी खिसक रही है, तब खिसक रही है तो देखिए पूरे बॉडी का पार्ट्स है ना, इसका पूरा बॉडी का पार्ट्स इसमें उपयोग हो रहा है, यानी पूरे शरीर में इसकी गति है, तो ये पूरे शरीर में है तो इसको हम लोग बोलते हैं स्थूल गति कौशल, ग्रॉस मोटर स्किल्स, ठीक है। जैसे और देख सकते हैं एग्जाम्पल, जैसे ये बबनी देखिए जंप कर रही, तो जब जंप कर रही तो पूरे शरीर में गति, ये जंप कर रही है, पूरे बड़ी मांसपेशियां इसमें हिस्से ले रही है, उछल रही है, उछलने में ये देखिए सीढ़ी चढ़ रही है, तो ये सब जो होता है जिसमें बड़ी मसल्स का प्रयोग किया जाता है। देखिए बुआ को गेंद खेल रहा है, ये दौड़ रही है, ये उछल रही है, ये देखिए अब ये क्या कर रही है, अब स्विमिंग कर रही है। तो स्विमिंग जो होता है इसमें भी क्या होता है, बड़ी मसल्स का प्रयोग होता है। तो जब बड़ी मसल्स का जहाँ जहाँ प्रयोग होता है वो सारा का सारा क्या कहलाता है आपका सूक्ष्म नहीं स्थूल गति कौशल कहलाता है, जिसमें बड़ी मांसपेशी। अब इसको देखिए, कढ़ाई बुनाई जो होता है, हाँ तो देखिए जब कढ़ाई करती है तो ये सूक्ष्म गति कौशल, एक उंगली का देखिए इसमें प्रयोग कर रही है, नहीं तो छोटी मसल्स का प्रयोग कर रही है, तो ये सारा आपका क्या कहलाएगा, सूक्ष्म गति कौशल, नहीं। और जब पूरे बॉडी के पार्ट्स को करेगी तो वो हो जाएगा कौन सा, तो कढ़ाई बुनाई जो होता है वह भी आपका किस प्रकार का हो जाएगा, एक प्रकार का जो कौशल होगा वो हो जाएगा आपका सूक्ष्म गति कौशल। अब यहाँ पे देखिए, बॉलर जब दौड़ता है गेंदबाजी के लिए तेज गति से, देख रहे हैं ये सब दौड़ रहा है, तो जब दौड़ता है बॉलर तो वो होता है स्थूल गति कौशल, बड़ी नहीं। और ये देखिए जब बॉलर दौड़ेगा तो कौन सा हो जाएगा, स्थूल गति कौशल हो जाएगा। और जैसे ही इस बॉलर अगर कोई स्पिन करता है, देखिए स्पिन करने के लिए पूरे उंगली छोटी मसल्स का उपयोग कर रहा है, तो जब स्पिन करता है उसको फेंकने के लिए तो वह जो होता है आपका सूक्ष्म गति कौशल होता है, और दौड़ता है तो स्थूल गति कौशल होता है। तो याद रखिएगा, कढ़ाई बुनाई जो होती है वह आपका सूक्ष्म गति कौशल है, लेकिन जब स्पिन गेंद करता है तो वह होता है आपका सूक्ष्म गति कौशल, और दौड़ता है जब बॉलर तो स्थूल गति कौशल। देखिए दौड़ रही बच्ची, स्थूल गति कौशल है इसमें नहीं। तो बस अब मैं आशा करता हूँ कि आपको समझ में आ गया होगा अच्छी तरीके से कि शारीरिक विकास जो होता है दो प्रकार से होता है, एक सूक्ष्म गति कौशल और दूसरा होता है स्थूल पेशीय गति, यानी स्थूल गति कौशल। सूक्ष्म गति कौशल में क्या होता है, छोटी छोटी मांसपेशियाँ, छोटी छोटी मसल्स जो होते हैं उसमें भाग लेती है, और स्थूल गति कौशल में बड़ी मांसपेशियाँ भाग लेती है। सूक्ष्म समझते हैं छोटी, आप जब लिखेंगे तो आप छोटी मसल्स उंगली का प्रयोग करेंगे, लेकिन जब आप दौड़ेंगे तो पूरा बॉडी होल पार्ट्स का, बड़ी मसल्स का उपयोग करेंगे, नहीं तो स्थूल पेशी। लेकिन गेंदबाजी जब करता है तो दोनों होता है, जब वह दौड़ रहा होता है गेंद फेंकने के लिए तो वह होता है आपका स्थूल गति कौशल, और जब उस गेंद को स्पिन कराने के लिए उंगली को अपना नचाता है, उंगली से उस बॉल को ठीक से नचाने का प्रयास करता है, तो वो होता है आपका सूक्ष्म गति कौशल। तो बॉलर दोनों गति कौशल का उपयोग करता है, दौड़ने के समय स्थूल गति कौशल और पकड़ता है जब तो वो होता है सूक्ष्म गति कौशल। जय हिंद।